ऐसा क्यों होता है जब किसी को पत प्रतिस्ठा और अधिकार मिल जाता है तो वो बेलगाम हो जाता है ऐसा हम क्यों कह रहे हैं या आपको बताएंगे पहले ज़रा यहां अधिकारी और मज़्दूरों के बीच की बहस को देख लीजिए उपर खड़ा ये महाशाय अधिकारी है और नीचे खड़े ये वो लोग है जिनके साथ जादती हो रही है कटिहार के टीम गचिया का मार्केटिंग यार्ड आक्रोश और गुस्य का गवाह बना दरसली गुस्या पुराना है लेकिन फूटा आज है क्योंकि पानी जब से से उपर चला जाता है तो विरोध लाजबी है ये जो नीचे खड़े लोग हैं वो ट्रक ड्राइवर हैं कुछ ट्रक मालिक भी है और उपर की तरह पैक्स और सीमार गोदाम के एजीम रोशन कुमार है आरोप है कि उनका काम करने का तरीका बिलकुल बेतुका और बेहुदा है उनके काम में तमाम अनेमित ताएं हैं जिसका खामियाजा ट्रक मालिक सहिब ट्रक ड्राइवरों और उनसे जुड़े मजदूरों को भुगतना पड़ रहा है ट्रक ड्राइवर और ट्रक मालिकों ने एजीम रोशन कुमार पर आरोप लगाते हुए काइंस न्यूस को बताया कि पैक्स और सीमर गोदाम के एजीम रोशन कुमार पहले तो समय पर गोदाम को खुलते नहीं दूसरा वो 5-6 दिन तक ट्रक को खाली नहीं कराते जिसके कारण हपतों तक ट्रक गोदाम के बाहर खड़ा हुआ रहता तीसरा एजीम के द्वारा अंडरलोड माल लिया जाता है और ओरलोड माल ड्राइवरों को दिया जाता है समस्या आज हम यहां पर सब उपस्तित हुए हैं तिन गच्छा मार्केटिंग यार्ड के फिल्ड में जहां पर बहुत से भाई ड्राइवरों लोग की समस्या ऐसी है कि जो सी एमर का माल लेके आ रहे हैं गुदाम में खाली करने के लिए पैक्स का उनकी समस्या कि गाड़ी 4-5 शे दिन तक एजियम साब जिनका नाम रॉशनकुमार जी वह डिटेन कर देते हैं क्या कारण वर्स है वह नकिसी ड्राइवर से बात करते हैं नकिसी मालिक करना चाहते हैं और आज स्थिती ऐसी हो गई है सारे आक्रोश में आ रखे हैं और इस आक्रोश का कारण वाजिब है कि गरीब मजदूर गरीब ड्राइवर जिनके घर में डेली का खाना पीना होता है और उनका पांस दिन तक अगर उनकी जो रोजी रोटी मर जाएगी तो आक्रोशित होना व करवाがज लेकर उनका अगर जो कोई शिकाएद लेकर रहे जा रहा है ग्रीई में के पास बोलने के लिए ऐसी हम साहिब आइफ़ू वैर से बात किजिए उनकरने का अगर जो टाइम मिले गा तो हम बात करेंगें और नहीं तो आप लोग यहां से जाईए शिकायतों का पुलिंदा जब इनके पास इखटा हो गया और यह लोग परिशान हो गया तब हिनों ने यह तै किया कि वो मौके पर जाकर ही इस मामले को निपटाएं उसी का नतीजा है कि आक्रोश सामने आया है